हेलो एवरीबॉडी, तो कैसे आप सब? होप सब बढ़िया होंगे। तो आज जो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं motion and laws of motion का पांचवा लेक्चर, जिसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे, न्यूटन साहब का पहला नियम पढ़ेंगे, Newton first law of motion हम लोग पढ़ेंगे। उनका तीन नियम दिया हुआ था। पहला नियम दिया था उसको फर्स्ट लॉ बोला जाता है, जो सेकंड नियम था उसको सेकंड सेकंड लॉ बोला जाता है, और जो थर्ड लॉ था उसको क्या बोला जाता है, Newton third law of motion बोला जाता है। तो जो न्यूटन साहब हैं वो बहुत बड़े साइंटिस्ट हैं, उनका physics में तो नाम है ही, उनका जो अगर नाम देखें तो केमिस्ट्री में भी हम लोग उनका कुछ कुछ उनका जो थ्योरी था उनको पढ़ने के लिए है। तो बहुत ही बड़े साइंटिस्ट थे, इसलिए उनका जो नाम है, नाम में सर लगाया गया है, सर आइजैक न्यूटन उनका पूरा नाम था। क्या था नाम? Sir Isaac Newton. तो उनका जो पहला नियम था उसको हम लोग क्या करने वाले हैं, तो इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। तो न्यूटन साहब का कहना था ना कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है या अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, पहला क्या समझते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो हमेशा ही रेस्ट रेस्ट में ही रहना चाहता है, वो हमेशा ही रेस्ट में ही रहना चाहता है जब तक कि वो मूव नहीं करेगा तब तक कि हम लोग एक्सटर्नल Force उस पर अप्लाई नहीं करेंगे। जब तक वो मूव नहीं करेगा तब तक कि हम लोग अनबैलेंस एक्सटर्नल Force अप्लाई नहीं करेंगे। अगर हम लोग बैलेंस एक्सटर्नल Force भी अप्लाई करते तो उसमें मोशन नहीं होगा। जब तक वो मूव नहीं करेगा तब तक कि हम लोग अनबैलेंस एक्सटर्नल Force, मतलब बाहर से हम लोग अनबैलेंस Force उस पर अप्लाई नहीं करते हैं। जैसे इसका एग्जांपल देख लीजिए कि अगर कोई ऑब्जेक्ट, जैसे मान लीजिए कि बोर्ड ही जहाँ पे रखा हुआ है, ये जो ग्लास बोर्ड है जहाँ पे रखा हुआ है तो वहाँ पे सेट ऑफ रेस्ट में है, इसमें मोशन नहीं है, लेकिन इसमें जब हम लोग Force अप्लाई करेंगे तो क्या करेगा, मूव करना मतलब हिलना स्टार्ट कर देगा। या तो मान लीजिए जहाँ पे आप बैठे हुए हैं तो आपका बुक जिस जिस टेबल पे रख के जहाँ जाते होंगे तो टाइम बढ़ता रहता होगा, लेकिन उसका पोजीशन वहीं पे रहता होगा, मतलब उसमें मोशन नहीं होता होगा। लेकिन जब उसको आप हाथ से उठाते हैं, मतलब उसको क्या कर रहे हैं, पुल कर रहे हैं, ठीक है ना, उसको आप उठा रहे हैं, लिफ्ट कर रहे हैं, तो क्या होता है ना कि आप Force लगाते हैं। कैसा Force लगाते हैं, तो अनबैलेंस Force लगाते हैं, एक्सटर्नल अनबैलेंस Force उस पर जब आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसमें क्या हो रहा है, मोशन हो रहा है। तो वही न्यूटन साहब का कहना था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में रहेगा तो वो रेस्ट में ही रहना चाहेगा जब तक कि उस पर हम लोग अनबैलेंस एक्सटर्नल Force नहीं लगा दे। दूसरी बात उनका क्या कहना था, तो दूसरा कहना था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन से मूव कर रहा है तो वो यूनिफॉर्म मोशन से ही मूव करता रहेगा जब तक कि उसका मोशन कब तक डिस्टर्ब नहीं होगा, तब तक कि उस पर हम लोग एक्सटर्नल अनबैलेंस Force ना अप्लाई कर दें। जब उस पर हम लोग एक्सटर्नल अनबैलेंस Force अप्लाई कर सकते हैं तो it may be possible, उसको अगर हम लोग रोकना चाहें, कोई साइकिल आ रहा है उसको इधर से रोकना चाहें तो उसको क्या करते हैं, उसको पे Force लगाते हैं, उसको हैंडल धर लेते हैं या पीछे से उसको खींच देते हैं तो Force लगा रहे हैं, ठीक है, तो क्या होता है, रुक सकता है। या तो उसका जो स्पीड बढ़ाने का मन है तो पीछे से धक्का दे देते हैं तो उसका स्पीड क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, हो जाता है ना। तो अगर कोई यूनिफॉर्म मोशन से चल रहा है ऑब्जेक्ट तो तब तक वो रेस्ट में नहीं आएगा, या तो तब तक उसका स्पीड ना बढ़ेगा जब तक कि उस पर हम लोग एक्सटर्नल अनबैलेंस Force उस पर अप्लाई नहीं करेंगे। तीसरा उनका क्या कहना था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट एक पार्टिकुलर डायरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, मतलब अगर कोई ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, कैसे मूव कर रहा है, एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है, तो तब तक उसका डायरेक्शन चेंज नहीं होगा जब तक कि उस पर हम लोग क्या करेंगे, तो अनबैलेंस एक्सटर्नल Force अप्लाई नहीं करेंगे। अगर ये तीनों पॉइंट को हम लोग कंक्लूड कर दें, तीनों पॉइंट के अगर हम लोग कंक्लूड कर दें, तो उनका क्या कहना था, उनका यही कहना था कि अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में रहे तो वो मोशन में ही रहना पसंद करेगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में रहे तो वो रेस्ट में ही रहना पसंद करेगा। अगर कोई ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में यूनिफॉर्मली मूव कर रहा है तो स्ट्रेट लाइन में यूनिफॉर्मली मूव ही करना पसंद करेगा। कब तक नहीं, जब तक वो वही लाइन में क्या करेगा, मूव करना पसंद करेगा। कब तक करेगा कि जब तक उस पर हम लोग net external force apply, net unbalance external force apply ना कर दे। कब तक वो उसमें चेंजिंग नहीं आएगा कि जब तक हम लोग नेट अनबैलेंस एक्सटर्नल Force उस पर क्या कर दे, अप्लाई ना कर दे। तो यही न्यूटन साहब का जो पहला नियम है वही एक कह रहा है। तो इसको लिख लेते हैं कि न्यूटन साहब का पहला नियम क्या कह रहा है। तो देखिए क्या है डेफिनेशन। डेफिनेशन ये जो किताबी डेफिनेशन है उसको भी समझ लेते हैं। इसे तो हम लोग आपको समझा दें क्या होता है। अब इसको, इसको भी समझना जरूरी है, क्या कि यही जो डेफिनेशन है वो आपको एग्जाम में काम देगा। तो ये तो डेफिनेशन आपको रटना ही, समझना ही है, ठीक है। तो समझते हैं क्या कर रहा है। According to Newton first law of motion, a body continue to be in the state of rest और in the state of uniform motion along a straight line unless some external unbalanced force is apply on the body to change the state. ये क्या कह रहा है ना कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है, जो हम समझाएं वही कह रहा है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहेगा। अगर कोई ऑब्जेक्ट यूनिफॉर्म मोशन से स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है तो वो यूनिफॉर्म मोशन से स्ट्रेट लाइन में ही मूव करेगा। कब तक कि अनलेस, वही तो कर रहा है, कब तक कि जब तक कि some external unbalance force is apply on the body to change the state, तब तक उसका स्टेट वही रहेगा जब तक कि एक्सटर्नली अनबैलेंस Force उस पर लगाया ना जाए, तब तक उसका स्टेट क्या होगा, चेंज नहीं होगा। तो यही जो न्यूटन फर्स्ट लॉ का कहना था। तो अब देखिए इस पे कि हम लोग क्या कर रहा है ना कि न्यूटन फर्स्ट लॉ में क्या कर रहा है, तो सम एक्सटर्नल Force उस पर अप्लाई कर रहा है, मतलब सम एक्सटर्नल Force, तो जो सम एक्सटर्नल Force पुश और पुल के फॉर्म में जो होता है उसको तो हम लोग Force करते हैं, कहते हैं ना। सम एक्सटर्नल Force क्या कर रहा है, यहाँ देखिए सम एक्सटर्नल अनबैलेंस Force, मतलब उस पर एक Force अप्लाई लग रहा है किसी भी ऑब्जेक्ट का स्टेट चेंज करने के लिए। तो हम लोग जानते हैं कि Force क्या होता है, तो force is an external effort in the form of push और पुल, स्ट्रेचिंग और कंप्रेसिंग। इसी को तो हम लोग क्या बोलते थे, Force बोलते थे। मतलब जो न्यूटन फर्स्ट लॉ है वो डिफाइन कर रहा है Force को। सिंपल सी बात है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है उसको मोशन में ला रहा है न्यूटन फर्स्ट लॉ, कोई एक्सटर्नल Force अप्लाई करके, इसका मतलब है कि जो न्यूटन फर्स्ट लॉ है वो क्या कर रहा है, तो Force को डिफाइन कर रहा है, Force को डिफाइन कर रहा है ना। तो यहाँ से हम लोग बोल सकते हैं कि जो न्यूटन फर्स्ट लॉ है इट डिफाइन Force, ये क्या करता है, Force को डिफाइन करता है।
चलिए ये भी लिख दिए कि जो न्यूटन फर्स्ट लॉ है वो क्या करता है, Force को डिफाइन करता है। तो हम लोग क्या देख लिए कि न्यूटन जो फर्स्ट लॉ है वो क्या करता है, तो Force को डिफाइन कर रहा है। तो इसमें हम लोग एक चीज़ देख रहे हैं ना कि कोई ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट में है, वो रेस्ट में ही क्यों रहना चाह रहा है, या तो जो यूनिफॉर्म मोशन से स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है वो यूनिफॉर्म मोशन से स्ट्रेट लाइन में ही मूव क्यों कर रहा है। अगर इसका रीजन जानना है कि वो ऑब्जेक्ट क्यों रेस्ट में है, वो रेस्ट में ही रहना चाहता है, या मूव कर रहा है तो मूव ही क्यों करना चाहता है। जैसे मान लीजिए ना कि आप अगर क्या है कि बाईसाइकिल चला रहे हैं या तो ट्रेन में जाते हैं तो क्या होता है ना कि ट्रेन जब ब-, जब ब्रेक अप्लाई करता है तो आप एक जर्क महसूस करते हैं, आगे की ओर मूव करेंगे, और जब ट्रेन खुलेगा तो आप पीछे की ओर मूव करेंगे, जब रुकेगा तो आगे की ओर, और जब खुलेगा तो पीछे की ओर। क्यों, क्या कारण है, क्या कारण है कि आप जर्क महसूस कर रहे हैं? तो इस चीज़ को समझने के लिए आता है एक टर्म इनर्शिया। यहाँ यही नहीं कह रहा है कि अगर कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में है तो रेस्ट में ही रहना चाहता है, तो क्यों रहना चाहता है, इस प्रॉपर्टी को क्या आप कहते हैं, इनर्शिया कहते हैं। तो इनर्शिया क्या होता है क्या नहीं होता है हम लोग लेक्चर 6 में पढ़ेंगे। इससे जो पहले वाला वीडियो था उसमें हम लोग क्या बोले थे कि इनर्शिया हम लोग लेक्चर 5 में पढ़ेंगे, लेकिन ये जो इसका जो लेंथ है कुछ ज़्यादा हो गया है तो सोच रहे हैं कि छोटा-छोटा ही लेक्चर बनाए, टॉपिक वाइज लेक्चर को कवर करें। तो जो लेक्चर 6 है उसमें हम लोग क्या करेंगे, इनर्शिया के बारे में डिस्कस करेंगे और कितने तरह का इनर्शिया होता है ये डिस्कस करेंगे। तो लेक्चर 6 में हम लोग इनर्शिया को डिफाइन करेंगे। तो लेक्चर 6 को भी जरूरी से देखिए कि क्या होता है, क्यों कोई ऑब्जेक्ट रेस्ट में रहना चाहता है या क्यों कोई ऑब्जेक्ट स्ट्रेट लाइन में यूनिफॉर्मली मूव करना चाहता है। इस चीज़ को समझना चाहते हैं तो लेक्चर 6 में आइए और उस वीडियो को देखिए। तो आज के लिए बस इतना ही, चलते हैं, मिलते हैं फिर अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए बने रहिए अपने इस चैनल ratri kaksha पे।